जकरियाह भविश्वक्ता के पुष्टक अध्याय साथ जकरियाह अध्याय साथ फिर दारा राजा के चौथे वर्ष के किसलेव नाम नवे महिने के चौथे दिन को यहोवा का वचन जकरियाह के पास पहुँचा बेतल्वासियों से सरे सेर ओर रेग्यमले को इसलिए भीजा था कि यहोवा से बिंति करे और सिनाओ के यहोवा के भवन के याजकों से और भवुष्वक्ताओं से भी यह पूछे कि क्या हमें उपवास करके रोना चाहिए जैसे कि पाच्व महिने में कितने वर्षों से हम करत आये हैं, तब सिनाओ के यहवा का यहवचन मेरे पास पहुचा, कि सब साधरन लोगों से और याजकों से यह कहा, कि जब तुम इन सत्तर वर्षों के बीच पाँचवे और साथवे महिनों में उपवास और विलाप करते थे, तब क्या तुम सचमुच मेरे ही लिए उपवास क या करते थे, और जब तुम खाते पीते हो, तो क्या तुम आप ही खाने वाले और तुम आप ही पिने वाले नहीं हो, क्या यहवचन नहीं है, जो यहवा अगले भविश वक्ताओं के द्वारा उस समय पुकार कर कहता रहा, जब यरुशलेम अपने चारों और के नगरों सम बस हुई और छेन से थी और दक्हिन देश और नीचे का देश भी बसा हुआ था। फिर यहवा का यहावचन जकर यहाँ के पास पहुंचा कि सिनाओं के यहवा ने यो कहा है कि खराई से न." चुकाना और एक दूसरे के साथ कुरुपा और दया से काम करना और न तो विद्वा पर अंधेर करना और न अनाथो पर न परदेशी पर न दीन जन पर और न अपने अपने मन में एक दूसरे की हानी की कलपना करना परंतु उन्होंने चित्त लगाना न चाहा और हट किया और अपने कानों को मूंद लिया ताकि सुनना सके। बरन उन्होंने अपने रधै को वज्र सा इसलिए बना लिया कि वे उस व्यवस्ता और उस वचनों को नमान सके। जिन्हें सिनाओ के यहवा ने अपने आत्मा के द्वारा अगले भवश उक्ताव से कहला भेजा था। इस कारण सिनाओ के यहवा की ओर से उन पर बड़ा क्रोध भड़का और सिनाओ के यहवा का यहवचन हुआ कि जैसा मेरे पुकारने पर उन्होंने नहीं सुना वैसे ही उनके पुकारने पर मैं भी न सुनूंगा। बरन मैं उन्हें उन सब जातियों के बीच जिन्हें वे नहीं जानते आंधी के द्वारा तित्तर बित्तर कर दूँगा। और उनका देश उनके लिए ऐसा उजाड पड़ा हैगा कि उसमें किसी का आना जाना न होगा। इसी प्रकार से उन्होंने मनोहरदेश को उजार कर दिया।